देसी छोरा दिल्ली का जो है हमारी बाइक सामने खड़ी है। सो हाँ तो मत इधर में। सो हमारे साथ जा रहा है देसी छोरा दिल्ली का और वो मेरा रेड लाइट पे वेट कर रहा। सो चलते हैं पहले तो उसके पास। एंड गाइस आज का जो मोटो व्लॉग हो रहा है, जो आप देख रहे हैं, क्लैरिटी जितनी भी आ रही है ये आ रही है आपकी GoPro Hero 7 से, जो हमने लिया था अभी थोड़ी दिन पहले। सो माइक हमने अटैच कर दिया है। मैंने एक लोकल माइक लिया था, अगर मेरे को अच्छा लगेगा तो मैं आप लोगों को उसके बारे में बता दूंगा क्या है क्या नहीं। अभी तो this is the first time I am recording from that mic, so let's see क्या रहता है। बहुत महंगा माइक नहीं है, बहुत सस्ता माइक था एक्चुअल में, सिर्फ और सिर्फ 150 रुपये का माइक आया। मैंने काफ़ी ज़्यादा बंदों से ना रिव्यूज़ लिए थे, तो मेरे को सुनने में यही आया कि यार अगर आप सस्ता वाला माइक लेते हो इसके अंदर तो उसकी क्लैरिटी ज़्यादा अच्छी आती है रादर देन आप महंगा माइक लो तो। सो I don't know कि क्या आवाज़ आ रही है, कैसी आ रही है। Let's see, जब हम रेंडर करेंगे तब हमें एक्चुअल में पता चलेगा। सो अभिषेक को इधर वेट करते हुए काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया, ऑलमोस्ट 10-15 मिनट से खड़ा है। भैया थे नहीं दुकान पे, सो मैं ऐसे दुकान छोड़ के नहीं जा सकता था।
हम लोग गोलू भाई
सो गाइस हमारे साथ आ गए हैं देसी छोरा दिल्ली का, और भाई ने पहन लिया हेलमेट।
एक हेलमेट
और भाई को मैंने बोला ये 100 रुपये वाला हेलमेट ना इसको हटा के ना यूट्यूब मनी से अच्छा हेलमेट खरीद ले।
ये यूट्यूब मनी है ना, मैं जाम के ले रहा हूँ क्योंकि भाई विवेक भाई को हेलमेट फ्री में आता था, मुझे गिफ्ट मिल जाएगा।
ठीक बात है, चलो बैठो फिर चले, चलो चलो।
<laughs> चलो फिर।
सो गाइस KTM में पिलियन राइड करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। The problem is कि पीछे वाला अगर मैं तेज़ भगाऊंगा तो उसको नीचे झुकना पड़ेगा, और अगर वो झुकेगा तो उसका सारा का सारा लोड ना मेरे पे आएगा। सो अभी मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊंगा चलते चलते क्या हालत है, हाथों की क्या हालत होती है एक्चुअल में जब हम KTM चलाते हैं, ताकि आप लोगों को भी अंदाज़ा पता चल जाएगा कि यार KTM चलाने में क्या होता है और मैं क्यों कहता हूँ कि like this is like really uncomfortable motorcycle. So guys हम जा रहे हैं नारायणा के इंडस्ट्रियल एरिया से, और यूजुअली यहाँ पे ना एक रोल्स रॉयस खड़ी होती है। I hope आज भी हमें खड़ी हुई दिखे क्योंकि बहुत ही सेक्सी सा कलर है। सो गाइस खड़ी हुई है गाड़ी, एंड अगर आप देखेंगे तो हमारे को यहाँ पे एक पोर्श खड़ी है और एक रोल्स रॉयस खड़ी है। बहुत ही सुंदर लग रही है, बिल्कुल ही अलग है। नंबर देखोगे तो 0001 का नंबर है और बहुत ही मस्त लग रही है यार ये।
बॉक्सर, ये वाली बॉक्सर है, ये वाली बॉक्सर है,
हाँ पोर्श है।
नहीं बॉक्सर है।
हाँ
सुंदर कितनी लग रही है यार।
सीधा चलते चलते सीधा।
सो गाइस कैसी लगी आपको Rolls Royce royal blue colour, dark blue colour के अंदर, एंड साथ में मेरे ख्याल से बॉक्सर करी हुई थी उसकी पोर्शिया की। सो दोनों गाड़ियां ही बहुत ज़्यादा सेक्सी लग रही थी एंड बहुत सही अमीर बंदा होगा यार जिसकी ये गाड़ियां थी। Every time I pass this place ना, मेरे को ज़्यादातर यहाँ पे रोल्स रॉयस खड़ी हुई दिखती है and I always wish क्या मतलब मन करता है कि बस खड़े होके उस गाड़ी को मैं देखता रहूँ। बिल्कुल ही अलग सा कॉन्सेप्ट है, बिल्कुल ही अलग ही दिखने वाली गाड़ी है। मैंने अभी तक अपनी लाइफ में इस शेप की और इस लुक की गाड़ी नहीं देखी। बेंटले कुछ हद तक ऐसी सी ही होती हैं, बट जो इसका मज़ा है ना रोल्स रॉयस का, वो आपको शायद ही किसी दूसरी गाड़ी के अंदर मिलेगा। उसमें सेफ्टी आपकी भी है और दूसरों की भी है। सो गाइस जैसे मैं आपको बोल रहा था कि यार अभी मुझे ऑलमोस्ट 10 मिनट हुए हैं KTM चलाते हुए RC। लोग पता नहीं कैसे कहते हैं कि यार बहुत कंफर्टेबल है। सो here it is, आप मेरे हाथ की हालत देख सकते हो। सो ये आप मेरे हाथ की हालत देख सकते हो, ये हाल है हाथ का, और यही हाल होता है सारे टाइम अगर आप चला रहे हैं, चाहे आप ग्लव्स पहनो चाहे ना पहनो, उसके बाद भी सारे टाइम ऐसे ही रहता है।
Subscribe to the channel for good content and press the bell icon so you never miss a video from Born Creator.